नमस्कार दुस्टोर स्टेगी मेटर की YouTube चैनल में आपका सौगत है दुस्तोर आज की एकलास में अनौपा समानूपात का फार्ट थरी है जिस बच्चे ने पार्ट थरी देखने से पहले पार्ट बन औो पार्ट तु नहीं देखा है वो part 1 और part 2 जरूर देखें तब ही उनको part 3 समन्व में आएगा तो पहला question आपके सामने है बेसिक concept के दार man man question कराए जाए जो कि हाले में MTS और GD में पूछे रहे question है तो वीडियो को पूरा जरूर देखें पहला question आपके सामने है दो संख्याओं का ये फल दो संख्याओं का अनुपाद 5 अनुपाद 6 है यदि दोनों संख्याओं में 6 जोड़ दिया जाए तो अनुपाद 7 अनुपाद 8 हो जाता है तो संख्या क्या है बिलकुर basic concept से सवाल करेंगे सवाल बहुत अच्छा है आप वीडियो को पूरा जरूर देंगे सवाल में बताया गया है कि फर्स्ट और संख्याओं का नुपाद 5 अनुपाद 6 दिया गया है इसको आप एक्स भी मान सकते हैं 5 एक्स और 6 एक्स एक्स एक बाद मैं आपको बता दूँ कि क्या आपकी आप क्या अगर अनुपात में दी होती हैं तो उनको आप बते में भी लिख सकते हैं 5 एक्स इन्थो अ पॉन में आपका 6 एक्स आ जाएगा चीक है तो एक से एक्स कर जाएगा क्या बेच्चा आपको लिखने का तरीका बताया गया है 5 एक्स पिलस 6 आप इस तरीके से लिखेंग तो 6 x plus 6 इन की सीकन्स हैं कि आप यहाँ पे लख रहेंगे और आगे बताये गया है कि 6 जोड़ दिया जाए तो अनुपाद 7 अनुपाद 8 हो जाता है तो इसमें आपको 7 अनुपाद 8 जोड़ना है तो इनका करेंगे आप केंची गुड़ा इनकी तरिया गुड़ा करेंगे ठीके 6 का गुड़ा करेंगे पहले 5 में और 6 में तो 8 का गुड़ा करेंगे 5 में तो कितना आएगा 40 x plus का चिन लगेगा 6 में करेंगे तो आएगा आपका 48 बराबर के लगेंगे चिन 7 का करेंगे 6 में तो साच छेंग होता है 42 x और साच छेंग 42 आपका सिंबल आ जाएगा इत्ता कोसें करने के बाद आपको इसनी बस थोटी से ट्रिक लगानी है आपका राइट आजाएगा पहले आपको x x मैंसे माइनस करना है और प्लस प्लस वाली करना है तो प्लस के 42 मैंस के 40 गटाएंगे आपके कितने बचेंगे माद के 2 x बराबर के एक कियोंकि प्लस मैंस скे माइनस घटाएंगे तो आपका कितना बरेगा 48 मैंच 6 42 खताएंगे तो आपका चैनी बीची का माइनस से कलेर हो जाएगा और दो से गटेगा शे 3 बंक battles को पीसिंगर थिए 3x थिरी एक्स कितना दिया गया है पांच, पांच का में गुणा आप तीन में करेंगे तो आपका 15 निकल के आ जाएगा और 6 का गुणा जब आप तीन में करेंगे तो 18 आ जाएगा 15 अनूपर 18 हन की option number आपका C right हो जाएगा, इस question का question आप उनको स्मझ में आया है तो बीडियो को like, share, comment जरूर करें next question आप से clear हो जाएगा अगर इस question में आपको थोड़ी वो दिक्कत आ रही है तो next question आप देखेंगे next question आप पर सामने है बल्बूर simple और short तरीके से इसी type का question है आप इसको खुद लगा सकते हैं तो इसका comment में answer बता सकते हैं आपके पास 5 second का समय दिया गया है फिर मैं कराता हूँ तो इस question को करने की सिर्फ बहुत रख है जो आपकी पहले question में आपने की है question को आपको ध्यान से पढ़ना है question की भासा समझे नहीं है कि question में क्या बोला गया है question वो लगया है थीरी संख्याओं यहीं की तीन संख्याओं का यह फल इंक्याओं है कितना तीन संख्याओं का यह फल इंक्याओं है यदि पहली का दूसरी से अनुपाद चार अनुपाद पांच तथा पहली संख्या का तीसरी संख्या से एक अनुपात दो है तो तीनों संख्याओं का गुढणफल ग्याद करना है इस Questions में आपको गुढणफल ग्याद करना है तो आप इसी तरीके से लिख लेंगे कि फर्स्ट सेकिन फर्स्ट ठेड इस तरीके से आप लेख जएंगे जैसा कि यह कॉस्टन में बूला गया तो पहले आपको क्या है तो पहले तो आप लिखेंगे यो, यो को आपका कित्ता दिया गया है, इनक्यावन ठीक उस type से आप लिखेंगे, पहला है आपका चार अनुपात पांच और दूसरी का है आपका एक अनुपात दो, इस type से आप लिखेंगे अब आपके सामने question कुछ इस type से दिया गया है, कि आपको बिरावर करना है तो जब आप इसका गुणा इसमें करेंगे और दो में करेंगे तो आपके अनुपात बिरावर हो जाएंगे 4 का गुणा करेंगे, एक में तो 4 आ जाएगा, अनुपाद 4 का गुणा 8 में करेंगे, तो आपका 4 अनुपाद 8 आ जाएगा, इस कौस्चन का, अनुपाद निकले बराओ, अब आपके पास एक और एक तो आपका common हो जाएगा, क्योंकि 4 और 4 है, तो आप इस तवीके से लखे दूसरा आपका है पांच और तीसरा है आपका आठ पहला उगे आप पांच अनुभाद चाढ़ एनुपाद पांच एनुपाद आठ ठीक है अब आपको क्या करना है कि बुल गिंग यू तीनों को आपको जोड़ना पड़े यहां फिर आपका यू कमें आप गुड़न करेंगे तीनों को अपषट और चारनों और आट होता है आपका सत्रा योग में आपको निकाला है भाग देना है डवाइड रियोग करेंगे तो आपका कितनी बार जाएगा तीन बार सत्राती होता है इंक्यावन अब आपको क्या निकालना है इसका योग इनकी तीनों संख्याओं का इससे करना है आपको गुडा पांच का गुणा जब चार का गुणा तीन में करेंगे तो हो जाएगा आपका बारा पांच का गुणा तीन में करेंगे तो हो जाएगा आपका पंदरा और आठ का तीन में करेंगे तो हो जाएगा आपका चोवीश आपका रीश की निकल के आगया अब आपको क्या करना है कि गुण राइट आंसर आ जाएगा option number first आपका इस question का राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो like एक बार जरूर करें ऐसे concept डार वीडियो में इस channel पर लाता रहता हूं तो वीडियो को like, share, subscribe जरूर करें मिलते हैं next वीडियो में next concept के साथ आथ की वीडियो में जबने question कराएगे है और question MTS और GD के आई होए question है तो वीडियो को like, share जरूर करें मिलते हैं next question वीडियो में